Hi friends, welcome my channel. Friends, यहाँ पर मैंने स्किन रूटीन कर रखा है और ये है एन वाई वे का face primer, silicone based primer. और फ्रेंड्स, आज आपने वैसे टाइटल तो पढ़ लिया होगा कि आज का टाइटल है क्या। वैसे मैं आज करने जा रही हूँ nude makeup. ये मेकअप आप किसी भी समय कर सकते हो, ये ऑल टाइम एवर ग्रीन मेकअप है और ये मेकअप बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, खासकर जब आप कॉलेज जा रहे हो या आप कहीं शॉपिंग के लिए जा रहे हो या आपके घर में एक छोटा मोटा फंक्शन है, बर्थडे है, तो भी आप मेकअप ये कर सकते हो। तो मैंने प्राइमर बहुत अच्छी तरह से डॉट डॉट करके अप्लाई कर लिया था, आप जैसे देख रहे हो। मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन। ये फाउंडेशन एवरग्रीन फाउंडेशन है, आप डे पार्टी, नाइट पार्टी कभी भी यूज़ कर सकते हो। तो मुझे मार्केट जाना था इसलिए मैंने फाउंडेशन यूज़ किया है। आप चाहो तो बीबी क्रीम या सीसी क्रीम भी यूज़ कर सकते हो इसकी जगह। तो आप देख सकते हो किस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ। तो मैंने सोचा कि मैं बाहर जा रही हूँ, मार्केट जा रही हूँ, तो मैं आपको ये मेकअप भी करके दिखा दूँ, क्योंकि मैं कभी-कभी जाती हूँ तो इस तरह से मेकअप कर लेती हूँ बाहर। तो आप देख सकते हो किस तरह से हेल्प से मैं बहुत अच्छी तरह से फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ। फाउंडेशन को ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप डे मेकअप कर रहे हो तो अगर फाउंडेशन बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड नहीं होगा तो जो है डे मेकअप में बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है। जब आप बाहर जाओगे तो क्रैकी क्रैकी सा लगेगा। तो नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर स्विस ब्यूटी की एब्रो पेंसिल। एब्रो को अच्छी तरह से फिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेचुरल मेकअप करो या कैसा भी मेकअप करो या nude makeup करो, आपको अपनी एब्रो को एकदम फिनिशिंग में लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर स्विस ब्यूटी का कंसीलर, लिक्विड कंसीलर। तो आप देख रहे हो कि एब्रो के शेप में मैं कंसीलर को अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपके डार्क स्पॉट्स हैं, अंडर आई ब्लैक सर्कल हैं, तो आपको जो है कंसीलर ज़रूर लगाना चाहिए, उसको वो हाइड कर देता है। और फिंगर की हेल्प से मैं बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ, आप जैसे देख सकते हो। अच्छी तरह से ब्लेंड करना ही बहुत बड़ा टास्क होता है। अगर आप बहुत अच्छी तरह से फाउंडेशन या कंसीलर को अच्छी तरह से ब्लेंड कर सकेंगे तो आपका ये मेकअप बहुत अच्छा आएगा, एकदम नेचुरल लुक आएगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने बहुत मेकअप कर रखा है, बिल्कुल लाइट सा लुक आएगा। आप अभी आगे देखोगे। और ये मेकअप मुझे बहुत प्यारा लगा। मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का न्यूड आई शेडो पैलेट। इसमें सारे ही न्यूड शेड है, बहुत प्यारे शेड है। और अगर आप बिगनर हो तो आपके पास एक ऐसा आई शेडो पैलेट तो होना ही होना चाहिए। तो आप देख रहे हो कि मैंने एकदम स्किन शेड में पिक किया था फर्स्ट शेड, और देखिए एकदम नेचुरल लुक आया है, जिसे कहते हैं न्यूड शेड आया है। नेक्स्ट मैं पिक कर रही हूँ लाइट पिंक और थोड़ा सा डार्क पिंक, और आउटर कॉर्नर पे मैं अप्लाई कर रही हूँ डैब डैब करके, आप देख सकते हो, ताकि थोड़ी सी क्रीज लाइन क्रिएट हो जाए और बहुत ही जो है न्यूड शेड आए, बहुत ही नेचुरल लुक आए। तो आप देख सकते हो ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैं बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ, आप देख सकते हो। बस मैं क्रीज लाइन पे ब्लेंड कर रही हूँ ताकि एक क्रीज लाइन क्रिएट हो जाए जब आपकी आईज़ ओपन हो या क्लोज हो तो एकदम नेचुरल न्यूड लगे। तो आप देख सकते हो मैंने दोनों आई पे अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर लैक्मे का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने टाइट आईलाइनर अप्लाई किया है। टाइट आईलाइनर क्या होता है मैं आपको अगली बार बताऊंगी, उसको बताने के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ मैबलिन का यहाँ पर मस्कारा। तो मैं मस्कारा बहुत अच्छी तरह से अप्लाई करती हूँ, जैसे आप सभी जानते हो कि मस्कारा मेरी फेवरेट चीज़ है। तो मैं अपर लैश लोअर लैश पे दोनों पे अच्छी तरह से अप्लाई कर रही हूँ। आपको भी इसी तरह से अप्लाई करना। और ये मस्कारा बहुत ही अच्छा है, अफोर्डेबल है और ये एक नेचुरल लुक देता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर ब्लशर। यहाँ पर मैं स्विस ब्यूटी का ब्लशर यूज़ कर रही हूँ, वो भी पीच कलर का, ताकि एकदम न्यूड शेड आए, एकदम ओरिजिनल शेड आए। तो आप देख सकते हो कि मैं बहुत लाइट सा ब्लशर यूज़ किया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर एप्स की लिपस्टिक। तो पीच शेड में लिपस्टिक है, एकदम नेचुरल लुक है, जिसे कहते हैं न्यूड शेड है। बहुत प्यारा शेड आया है इस लिपस्टिक का, आप देख सकते हो।
Feeling me, baby. Give it up.
तो फ्रेंड्स I hope आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है, पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय।